घर पर बैठकर गर्दन का कालापन आसानी से मिटाकर गोरा निखार पाना चाहते हैं तो अपनाइए ये पांच तरीके। इनका इस्तेमाल करने से आपकी गर्दन साफ नज़र आने लगेगी।
Hey guys, welcome back to my YouTube channel healthy tips. यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जाइए सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। हम ऐसे ही और बहुत सारी वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे।
इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे पांच नुस्खों के बारे में जो आपके कालेपन को झट से गोरा करने में आपकी मदद करेगी। इस वीडियो में हम आपकी बॉडी पर जमा हुआ कालापन निकाल सकेंगे, वो भी घर बैठे, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। आपका जितना भी कालापन है, चाहे वो गर्दन, पैर या हाथ, कहीं पर भी कालापन है वो दूर हो जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्किन की खूबसूरती को बरकरार रखने के लिए न जाने हम कितने ऐसे नुस्खों को आजमाते रहते हैं। अपनी कुदरती त्वचाओं से लेकर हम महंगे ब्यूटी ट्रीटमेंट को भी ज़्यादा से ज़्यादा अपनाने लग जाते हैं, जिसकी कारण हमारी स्किन और ज़्यादा डैमेज होती चली जाती है। ऐसे में महिलाएं कई बार अपनी गर्दन का ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाती। गर्दन का कालापन कई प्रकार का हो सकता है, जैसे कि मैल रह जाना या कई ऐसी चीज़ देखना जो ख़राब लगती है। अगर आपकी गर्दन भी चेहरे की तुलना में ज़्यादा डार्क नज़र आने लगती है तो आप भी वहाँ का कॉम्प्लेक्शन निखारने के लिए आप इन आसान तरीकों को आजमा सकते हैं। नंबर वन, कच्चा पपीता। बहुत सी महिलाएं सेहतमंद रहने के लिए कच्चा पपीता खाती हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कच्चा पपीता स्किन पर गोरा निखार पाने के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। गर्दन का कालापन दूर करने के लिए आप इससे आसानी से पैक बना सकती हैं। इसके लिए सबसे पहले आप कच्चा पपीते को टुकड़ों में काट कर मिक्सी में पीस लें। उसके बाद उसमें गुलाब जल और एक चम्मच दही मिलाकर गाढ़ा सा पेस्ट तैयार कर लें। अगर इस पेस्ट को गर्दन पर लगा लें और 15 मिनट तक उसे मलते हुए धो लें और इसे डेली इस्तेमाल करें तो आपका गर्दन का रंग साफ होना स्टार्ट हो जाएगा। नंबर टू, नींबू और शहद। चेहरे की त्वचा को खूबसूरत और जवान बनाए रखने के लिए नींबू और शहद को सबसे ज़्यादा असरदार माना जाता है। ये दोनों त्वचा या स्किन को ग्लोइंग करने में हमारी मदद करते हैं और इससे पोषण भी भरपूर मात्रा में मिलता है और इससे हमारी डेड स्किन दोबारा से रिपेयर होना स्टार्ट हो जाती है, जिसके कारण आपके फेस और आपकी बॉडी में दोबारा से ग्लो शुरू होने लगता है। अगर आप भी इन तत्वों से गर्दन का निखार बढ़ाना चाहते हैं तो आप एक कटोरी में एक चम्मच नींबू का रस और एक चम्मच शहद मिला लें। अब उस पैक को गर्दन पर लगाकर 10 मिनट के लिए छोड़ दें। उसके बाद स्किन को पानी से अच्छी तरह से वॉश कर लें। इस पैक से स्किन का कालापन दूर हो जाएगा, तुरंत साफ़ होने लग जाएगा। इसे आप डेली यूज़ करें। ये पैक इस्तेमाल करने से आपके गर्दन का कालापन और आपकी स्किन पर जितनी भी झुर्रियाँ या और भी स्किन प्रॉब्लम्स हैं वो भी दूर होने लगेंगी। Number three, baking soda. Kitchen में इस्तेमाल होने वाला बेकिंग सोडा भी आपकी स्किन की सफाई के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। बेकिंग सोडा से आप गर्दन की सफाई करने के लिए आप दो चम्मच बेकिंग सोडा एक कटोरी में ले लें। उसके बाद उसमें थोड़ा सा पानी मिला लें। गाढ़ा पेस्ट बना लेने पर उसे आप गर्दन पर लगाएं। पाँच मिनट बाद उसे वॉश कर लें। ये भी आप डेली यूज़ कर सकते हैं। कुछ ही दिनों में आपकी गर्दन का रंग साफ होना शुरू हो जाएगा। बेकिंग सोडा को ज़्यादातर यूज़ कालेपन को दूर करने के लिए ही किया जाता है, तो आप इसे भी रोज़ाना यूज़ कर सकते हैं। नंबर फोर, नींबू। नींबू के अंदर भी विटामिन सी की मात्रा भरपूर मात्रा में पाई जाती है। ये स्किन के लिए नेचुरल ब्लीच की तरह भी काम करता है। अगर आप निचोड़े हुए नींबू से गर्दन वाले हिस्से पर उसे अच्छे से रगड़ेंगे और उसके बाद नहा लें तो गर्दन का मैल आसानी से निकल जाता है। आप इसे हफ्ते में दो या तीन बार नींबू को अपनी गर्दन की सफाई कर सकते हैं। नंबर फाइव, बेसन और नींबू। अगर आप गर्दन की त्वचा को कोमलता से साफ़ करना चाहते हैं तो बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक चम्मच बेसन और एक चम्मच नींबू का रस एक कटोरी में ले लेना है। उसके बाद थोड़ा सा पानी मिलाकर इसका पेस्ट बना लें। उसके बाद इस लेप को गर्दन पर लगा लें और 10 मिनट पर मलते हुए इसे छोड़ दें।
आप पाएंगे कि लेप लगाने से स्किन की गंदगी साफ़ हो गई है और त्वचा ग्लोइंग नज़र आने लग गई है। बेसन और नींबू का पेस्ट लगाने से आपकी जितनी भी कालीपन है, जितनी भी काली स्किन्स हैं, वो दोबारा से रिपेयर होना स्टार्ट हो जाएंगी। बेसन भी बहुत अच्छी मात्रा में स्किन को ग्लो करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की कुछ टिप्स जो आपकी स्किन को और ज़्यादा निखार सके और और ज़्यादा ग्लो कर सके। आप भी अपनी बॉडी पर जितने भी कालेपन से परेशान हैं, आप उन्हें मिनटों में दूर कर सकते हैं। बस आप इसे अच्छे से फॉलो करते रहिए और आप इसे डेली यूज़ करें तो आपकी भी स्किन दोबारा से पहले जैसी होना स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप भी हमारी और ज़्यादा beauty tips और हेल्दी टिप्स के बारे में जानना चाहते हैं तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ और बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि आप हमारी जो भी न्यू नोटिफिकेशन है आपको सबसे पहले पता चल सके। तो फ्रेंड्स, अपना ख्याल रखें और घर पर सुरक्षित रहें। मिलते हैं।